पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि किन्नान के पास एक शराब की बोतल आई थी जिसके अंदर से उसे कोई चीज दिखाई देती है, लेकिन वो चीज कोई नॉर्मल चीज नहीं थी, बल्कि उसके अंदर एक छोटी सी एंजल मौजूद होती है जिसने बेचारे किन्नान की ऑक्शन हाउस में खरीदी हुई सारी चीजों को खा लिया था, जिससे तो किन्नान परेशान हो जाता है कि ये कौन सी मुसीबत मेरे गले पड़ गई। लेकिन वो जो एंजल होती है वो किन्नान की ब्रेक थ्रू करने में मदद भी करती है, जिस वजह से किन्नान अपना ब्रेक थ्रू कर जाता है। उसी के साथ साथ गोंगशन ने किन्नान को एक कॉम्पिटिशन का इनविटेशन लेटर भेजा था ताकि किन्नान वहां जाकर उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सके, इसलिए किन्नान कंपटीशन में जाने के लिए तैयार हो जाता है। जिसके बाद यहाँ से ये एपिसोड शुरू होता है। तो इस एपिसोड की शुरुआत में हमें उसी जगह का सीन दिखाया जाता है जहां पर कंपटीशन होने वाला है। वहां पर काफी सारे लोग आए होते हैं। उन्हीं लोगों में गोंगचेन और उसका मास्टर भी शामिल था, क्योंकि इन लोगों ने ही तो मिलकर प्लान बनाया था ताकि वो किन्नान को यहाँ बुला सके। उन लोग इंतजार कर रहे होते कि किन्नान यहाँ पर आता भी है या फिर नहीं। तब उन लोगों का इंतजार वहां पर खत्म हो जाता है, क्योंकि थोड़ी ही देर में वहां पर किन्नान आ चुका था। किन्नान वहां पर आने के बाद सारी चीजों को अच्छे से देख रहा होता है कि आखिर ये कैसी जगह है और यहाँ पर किस तरह के लोग आए हुए हैं, क्योंकि वो यहाँ पर पहले कभी नहीं आया था, पहली बार वो यहाँ पर आया है। साथ ही वो ज्यादातर लोगों को यहाँ पर जानता तक नहीं है, इसलिए वो थोड़ी सी यहाँ पर सावधानी बरत रहा होता है। जाओ के दोनों बंदे जो पहले किन्नान को परेशान किया करते थे, वो जैसे ही किन्नान को देखते उनकी हवा टाइट हो जाती है कि अरे ये किन्नान मुसीबत तो यहाँ पर भी आ गया, चलो भाग लेते हैं यहाँ से। जिसके बाद तो वो दोनों अपनी जान बचाकर वहां से भाग निकलते हैं कि कहीं किन्नान दोबारा से उनकी पटक पटक कर धुलाई ना कर दे। किन्नान वहां पर मौजूद जितने भी लोग होते हैं उन सभी की पावर को देख रहा होता है कि असल में ये लोग कितने पावरफुल है, जिससे उसे पता चलता है कि यहाँ पर सबसे लो लेवल का भी जो बंदा है ना, वो भी अपने बॉडी टेम्परिंग के सेवेंथ लेवल को ब्रेक थ्रू कर चुका है, जिसका मतलब साफ है कि ये कॉम्पिटिशन उतना इजी तो नहीं होने वाला। जिसके बाद वहां पर गोंगचन अपने भाड़े के टट्टू के साथ आ रहा होता है। सारे लोग कहते हैं देखो देखो गोंगचन आ गया, जिसका हम सब इंतजार कर रहे थे वो यहाँ पर आ चुका है। गोंगचन के टट्टू वहां पर सारे लोगों से कह रहे होते एक कमजोर कल्टीवेटर कोई भी गोंगचन के सामने आने की हिम्मत मत करना, वरना वो लोग आज अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे। उसे देखकर किन्नान कह रहा था बंदा खुद तो लो लेवल पे है और बाकी लो लेवल वालों को ऐसे ऐसे कह रहा है, कमाल है, लगता है इन लोगों को शर्म वगैरह आती नहीं है। तब वहां पर चुयुन और लैंग भी आ जाते हैं। उन्हें देखकर किन्नान कहता है अरे तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हें किसने बोल दिया कि मैं यहाँ पर आया हूँ, मुझे लगा था कि तुम तो वहीं पर रुकने वाले हो, मुझे तो लगता है कि तुम लोग यहाँ पर कंपटीशन लड़ने आए, तुम्हें क्या लगता है कि तुम लोग यहाँ पर टॉप फाइव के अंदर पोजीशन हासिल कर लोगे। लैंग कह रहा होता है ये करना मुश्किल तो होगा, लेकिन मैं कोशिश करके जरूर देखूंगा कि मैं यहाँ पर कंपटीशन में कितने पोजीशन पे आ पाता हूँ, क्योंकि जहाँ तुम जाओ वहां मैं ना हूँ ऐसा तो नहीं हो सकता। तुम आसपास बंदों को देख रहे हो, उनमें से काफी लोगों को मैं जानता हूँ, मेरा मतलब कि दोस्ती वगैरह से नहीं, लेकिन मैंने उनके बारे में सुना है कि वो लोग बहुत ज्यादा खतरनाक है। वहां पर जितने भी बंदे खड़े होते हैं उन सभी के बारे में लैंग किन्नान को बता रहा होता है कि कौन कहाँ से है और उसकी पावर किस तरह की हो सकती है। वो किन्नान से कह रहा होता है मेरे ख्याल से ना तुम यहाँ पर जितने पावरफुल लोग हैं उसमें आठ दस नंबर पे होगे, इसलिए अगर मैं तुमसे कंपटीशन लड़ू ना तो लगता है कि मैं तुम्हें भी हरा दूंगा। तुम्हारे साथ रहते रहते इतना तो कॉन्फिडेंस मुझे आ ही गया है। जिस पर किन्नान कह रहा होता है देखो देखो कितनी बड़ी बातें कर रहे हो, लड़ने का तो तरीका तुम्हें आता नहीं और तुम चले हो मुझे कंपटीशन में हराने, तो ठीक है देख लेते हैं। तब मास्टर जो होता है वहां पर बता रहा था ये जो कंपटीशन है ना वो दो लेवल में डिवाइड है। लेवल वन का जो विनर होगा उसे गोल्डन लोटस दिया जाएगा जिसकी मदद से वो अपनी पावर को बढ़ा सकता है। वो गोल्डन लोटस नॉर्मल नहीं होगा बल्कि उसे 300 साल से संभाल कर रखा गया और उसे मिच्योर बनाया जा रहा है। वो पूरी फुल मिच्योर कंडीशन में है जिसकी पावर का तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। और जो सेकंड लेवल का जो विनर होगा उसे सबसे ज्यादा टॉप क्वालिटी वाली एक पिल दी जाएगी जिसकी क्वालिटी इतनी ज्यादा हाई होगी कि उसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। सारे लोग कह रहे होते हैं जिस पिल की यहाँ पर सेकंड लेवल को विन करने के बाद मास्टर बात कर रहा है उस पिल को ढूंढने में लोगों ने अपनी जिंदगियां निकाल दी, लेकिन आज तक कोई उस पिल को नहीं ढूंढ पाया। लगता है कि मास्टर के पास वो पिल मौजूद है। ये तो कमाल की बात है, सभी लोग अब इस कंपटीशन को जरूर जीतना चाहेंगे। मास्टर कह रहा होता है इतना ही नहीं, अभी और सुनो, जो टॉप फोर के अंदर शामिल रहेगा ना उन लोगों को मौका मिलेगा वू यान पवेलियन के अंदर जाने का। तुम लोगों ने वू यान पवेलियन के बारे में तो सुना ही होगा ना, जो सिर्फ तीन साल में एक बार ही खुलता है। वहां पर जाने के बाद तुम बहुत ही जल्द अपना ब्रेक थ्रू कर पाओगे। सारे लोग तरसते हैं वू यान पवेलियन के अंदर जाने के लिए, लेकिन टॉप फोर के अंदर आ जाओ कंपटीशन में, के बाद तुम आसानी के साथ वू यान पवेलियन के अंदर जा सकोगे। चू यून किन्नान को बता रही होती है तुम्हें पता है गोंग युवान ना एक बार वू यान पवेलियन के अंदर गया था, तभी से उसके पास बहुत ज्यादा पावर आई है। उसका कहना है कि वू यान पवेलियन एक बहुत ही ज्यादा स्पिरिचुअल और मिस्टीरियस जगह है, तुम वहां पर कम मेहनत के साथ भी अपनी कल्टीवेशन पावर को काफी हद तक के इंक्रीज कर सकते हो। जो सुनकर तो किन्नान भी हैरान रह जाता है कि क्या सच में ऐसी भी कोई जगह मौजूद है, अगर मौजूद है तो ये कमाल की बात है। जिसके बाद एल्डर कह रहा होता है ठीक है अब मैं यहाँ पर सबसे पहला टेस्ट शुरू कर रहा हूँ। मास्टर जो होता है वहां पर पचास हर्ब्स को लेकर आता है और पचास पिल को लेकर आता है और दोनों को वहां पर रखने के बाद मास्टर कहता है तुम्हें फर्क पहचानना है कि कौन से हर्ब से कौन सी पिल बनी गई है और उस पिल की उस हर्ब की वजह से किस तरह की खासियत है, मतलब कि वो किस चीज में फायदा करेगा। तुम्हें सारी चीजें समझनी है और उसे एक पेपर पे लिखनी है, जिसका परफेक्ट होगा वो इस टेस्ट का विनर होगा। जो सुनकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं कि अरे ये तो बड़ा ही अजीब टेस्ट है, ऐसा टेस्ट तो हमने नहीं सुना था, ऐसा टेस्ट तो ज्यादातर एल्केमिस्ट वगैरह करते हैं, हम लोगों को तो एल्केमी उतनी अच्छी तरीके से आती ही नहीं, तो ये तो टेस्ट हमारे लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया। कुछ लोग तो बोले थे अरे मुझे तो लिखना पढ़ना ही नहीं आता, मैं लिखूंगा कैसे। एल्डर ने ये टेस्ट यहाँ पर इसलिए दिया था क्योंकि यहाँ पर जितने भी लोग आए हैं ना उनमें से सिर्फ गोंग चेन ही ऐसा है जो एल्केमी में भी मास्टर है, उसके अलावा ऐसा कोई भी नहीं होगा जो यहाँ पर पिल वगैरह की खासियत का पता लगा सके। इसी वजह से तो मास्टर ने इस तरह का टेस्ट दिया ताकि सारे लोग पहले राउंड में ही फेल हो जाएं, सिवाय गोंग चेन के। एल्डर कह रहा होता है शांत हो जाओ, जिसने भी यहाँ पर बकबक करने की कोशिश की मैं उसे वैसे ही डिस्क्वालीफाई कर दूंगा। जिसको टेस्ट देना है वो यहाँ पर रुके और जिसको टेस्ट नहीं देना है वो अपने कदम उठाकर यहाँ से कल्टी मार सकता है, जिसके बाद इस टेस्ट को यहाँ पर शुरू कर दिया जाता है। सारे लोग बस कंफ्यूज होते हैं कि वो लोग आखिर लिखे तो लिखे क्या। कुछ लोगों को ना ही पिल के नाम याद थे, ना ही हर्ब्स के नाम याद थे, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि वो आखिर यहाँ पर क्या ही लिखेंगे। लोग एक दूसरे का ही देख रहे होते हैं, इसलिए जो लग रहा था कि थोड़ा समझदार बंदा है उसी का घुस घुस के लोग नकल मार रहे थे, इसलिए बेचारा वो लोगों से अपना पेपर छुपा रहा होता है। लेकिन गोंगचन तो बस अपना पेन और पेपर निकालता है और कुछ ही सेकंड के अंदर सारी की सारी डिटेल लिख देता है। उसके बाद वो सभी से कहता है मैंने लिख दिया। जो सुनकर तो सारे लोग हैरान रह जाते हैं कि अरे ऐसा कैसे पॉसिबल है, हम लोग तो यहाँ पर एक पिल के बारे में भी नहीं सोच पाए, इसने पूरे पचास के पचास का लिख दिया, अब ये इंसान है कि मशीन है। जिसके बाद गोंगचैन अपना लिखा हुआ पेपर जो होता है उसे मास्टर को दे देता है। मास्टर भी उसी का था, भले से गलत क्यों ना लिखा हो तब भी वो मास्टर थोड़ी ना बताने वाला है कि गोंगचैन ने गलत लिखा है। एक बार में तीन तीन लोगों को जाना था और अपने पेपर में वो सारी चीजें लिखनी थी, तो अब जो तीन लोगों की बारी आई होती है उसमें कोई और लोग होते हैं। किन्नान के अभी तक के वहां पर बारी नहीं आई थी, वो सारी चीजें पीछे खड़े होकर ही देख रहा था। बाकी लोग अपना वहां पर पेपर पे लिख रहे होते हैं जो भी उन्हें समझ में आ रहा था। लैंग तो काफी ज्यादा परेशान हो गया था, वो कह रहा था कि नहीं मुझसे नहीं होने वाला ये, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिर यहाँ पर इसके बारे में मैं लिखूं क्या, मुझे तो लग रहा है कि इस कॉम्पिटिशन में कुछ ना कुछ तो चीटिंग हो रही है, ऐसा थोड़ी नॉर्मल कल्टीवेटर को एल्केमी का टेस्ट दे दिया जाए। पर तब किन्नान वहां पर सामने आता है, वो अपनी मार्शल स्पिरिट की पावर का इस्तेमाल करते हुए देखने की कोशिश करता है कि क्या उसकी मार्शल स्पिरिट एल्केमी वगैरह की चीजों को समझ पाती है। उसने इसे समझ लिया तो ये टेस्ट पूरा करना किन्नान के लिए बड़ी बात नहीं होगी। वो एक एक करके सारे हर्ब्स और सारे पिल को देख रहा होता है और काफी देर तक उसे देखकर समझने के बाद किन्नान भी अपना पेन और पेपर निकालता है और उसमें लिखना शुरू कर देता है। किन्नान भी वहां पर गोंगचेन की तरह ही बहुत ज्यादा फास्ट लिख रहा था। ये देखकर बाकी एल्डर हैरान रहते हैं कि अरे ये बच्चा तो बड़ा ही फास्ट है। लेकिन तब गोंगचेन का जो मास्टर होता है वो कह रहा था कि मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि इस किन्नान को कुछ समझ तो नहीं आया होगा, जो उससे समझ में आ रहा है ना वो अपने मन से कहानियां बनाते हुए लिख रहा होगा, बिल्कुल बाकी लोगों की तरह। बाकी लोगों ने भी तो कहानियां बनाकर ही भेज दिया है। जिसके थोड़ी देर बाद किन्नान का जब लिखकर पूरा हो जाता है ना तो वो अपना पेपर भी उठाकर मास्टर को दे देता है। गोंगचेन किन्नान से कह रहा था कि तुमने बड़ी जल्दी सारी चीजों के बारे में जानकारी निकाल ली, ये तो कमाल की बात है, तुम्हें समझ में तो आया ना कि कुछ भी मन में आया वो लिख दिया, लगता है तुम्हारी एल्केमी की जानकारी मुझसे भी ज्यादा है। जिस पर किन्नान कह रहा था नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, आप ऐसी बातें करके मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। इस चीज को देखकर जाओ के जो साथी होते हैं वो लोग कह रहे थे कि नहीं ये किन्नान झूठ कह रहा है, मुझे पता है कि इस किन्नान को इस एल्केमी के बारे में भी काफी अच्छी जानकारी होगी, तभी तो ये ऐसा इतनी जल्दी जल्दी इसने लिख दिया। लैंग कह रहा था अगर किन्नान ने यहाँ पर सही लिखा है ना तो मुझे नहीं लगता कि मैं कभी भी किन्नान को कॉम्पिटिशन में हरा पाऊंगा, इसके पास एल्केमी की भी जानकारी, इसके पास हर चीज की जानकारी, ये तो मल्टी टैलेंटेड बंदा है। मैं तो उम्मीद कर रहा हूँ कि कम से कम किन्नान तो यहाँ पर ये राउंड जीत जाए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं इस राउंड को जीत पाऊंगा। इसके बाद देखते ही देखते सारे के सारे लोगों ने अपना अपना जो पेपर था वो मास्टर को सबमिट कर दिया था। अब कोई भी वहां पर बचा नहीं होता है। अब बारी थी उन पेपर को चेक करना और उसके बाद रिजल्ट बताना। मास्टर वहां पर कह रहे होते हैं इस राउंड को जो भी जीता होगा वो नेक्स्ट राउंड में प्रमोट होगा, जिसमें पचास प्लेयर रहेंगे। उसी तरह से आगे के हर राउंड में आधे आधे होते जाएंगे। शुरुआत के राउंड में 100 प्लेयर थे, अब इस राउंड में 50 बाहर हो जाएंगे और 50 बचेंगे जो अगले राउंड में जाएंगे। और ये राउंड भी पूरा 100 पॉइंट का था। जिस बंदे ने भी 50 से ज्यादा पॉइंट स्कोर किया होगा वो इस टेस्ट को पास करेगा और 50 से कम स्कोर करने वाले को इस टेस्ट से फेल कर दिया जाएगा। कई सारे लोग टेस्ट में तो फेल होते जा रहे थे, जिसके बाद जब चुइन का रिजल्ट बताया जाता है तो उसने 72 पॉइंट को स्कोर किया था, यानी कि वो इस टेस्ट को पास कर। इसके बाद एल्डर जो होता है वहां पर लैंग का भी रिजल्ट सुना रहा होता है। लैंग ने भी इस टेस्ट को पास करते हुए 53 स्कोर किया था, यानी कि वो 3 आगे रह गया पास वाले से, जिसका मतलब वो ये टेस्ट पास कर चुका है। एक बंदा था जिसे तो लिखना भी नहीं आ रहा था, उसने 100 में से 3 ही स्कोर किया होता है, जो देखकर तो सारे लोग एकदम उसका मजाक उड़ा रहे थे। जिसके बाद मास्टर जो था वहां पर गोंगचेन का रिजल्ट अनाउंस करता है। उसने 100 में से 99 स्कोर किया था, जो कि सबसे ज्यादा हाईएस्ट है अभी तक के, क्योंकि अभी तक के किन्नान का रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ है। सारे लोग हैरान थे कि क्या सच में 99 पॉइंट, कमाल है, इस गोंगचेन ने तो कमाल ही कर दिया। हमें लगा ही था कि गोंगचेन ऐसा ही कुछ करने वाला है, क्योंकि वो पहले से ही एल्केमी वगैरह की जानकारी रखता है। अगर उसने कम स्कोर किया होता तो वैसे ही लोग उसकी बेइज्जती करते। सच में इस गोंगचेन का तो जवाब नहीं, उसके पास मार्शल आर्ट की भी पावर है, एल्केमी की भी पावर है, वो तो बहुत ही ज्यादा मल्टी टैलेंटेड बंदा है, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, तभी तो सभी लोग उससे डरते हैं। आज उसने साबित भी कर दिया कि उसके आसपास भी कोई नहीं है। हमें नहीं लगता कि अब 99 के आसपास कोई भी आ पाएगा, सारे लोग उससे पीछे ही रह जाने वाले हैं। मास्टर भी कह रहा था आखिर डिसाइपल किसका है, मेरा ही डिसाइपल है ना, मैंने तो इसे सब कुछ सिखाया है, मैंने सिखाया रहा हूँ और वो इतना अच्छा स्कोर ना करे ऐसा थोड़ी ना पॉसिबल है। मुझे नहीं लगता कि अब कोई यहाँ पर 99 के आगे स्कोर कर पाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन तो इस राउंड की गोंगचेन को ही मिलती है। पर तब एल्डर जो होता है वहां पर अब जाकर किन्नान का रिजल्ट निकालता है। जैसे जैसे वो रिजल्ट पढ़ रहा था उसके तो आंखें फटी की फटी रह जा रही थी। वो गोंगचेन के मास्टर से कहता है, मास्टर आपको पता है किन्नान ने कितना स्कोर किया? उसने भी एग्जैक्ट गोंगचेन की तरह 99 स्कोर किया है, इसलिए इस राउंड की फर्स्ट पोजीशन है वो टाई होती है गोंगचेन और किन्नान के बीच में। मास्टर ये सुनकर पगला चुका था कि अरे ध्यान से देख, तू गोंगचेन का रिजल्ट वापस से देख रहा होगा, ऐसा थोड़ी होता है कि किन्नान भी यहाँ पर 99 स्कोर करे। सारे के सारे लोग हैरान रह चुके थे कि किन्नान ने तो यहाँ पर कमाल ही कर दिया, उसने भी तो गोंगचेन की तरह सेम 99 स्कोर किया है। जो सीन दिखाते ही ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। Thanks for watching.